I never really know what's going.
Hello everyone, तो कैसे हो आप सभी बच्चों? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे NCERT मैथ में class eighth chapter nine mensuration exercise 9.1 question number 9 करेंगे। तो क्वेश्चन की फिगर आपके सामने, इसमें एक ऑक्टागन बना हुआ है, तो ध्यान से देखना किस तरीके से हम पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। Top surface of a raised platform is in the shape of a regular octagon. एक रेगुलर ऑक्टागन है हमारे पास, as shown in the figure. Find the area of the octagon surface. कह रहा है कि जो पूरा ऑक्टागन सरफेस है ना, इसका आपको एरिया बताना है। तो ध्यान से कुछ हम इसमें चीज़ें अभी करेंगे, ध्यान से देखना। जैसे ये वाली साइड यहाँ से यहाँ पे मिली हुई है, ऐसी ना इसको और मिला दिया हमने। तो अब हम इसमें क्या देख रहे हैं, ऑक्टागन में आपकी बुक में फिगर है जो बिल्कुल एकदम एक्यूरेट बना हुआ है। यहाँ पे थोड़ी लेंथ ऊपर नीचे हो गई है, पर आप ध्यान से सुनो और देखो। ऊपर एक ट्रेपेजियम बना हुआ है, नीचे भी एक ट्रेपेजियम बना हुआ है। बुक के हिसाब से अगर हम देखते हैं ये दोनों इक्वल हैं, ठीक है, यानी दो ट्रेपेजियम हो गए। और जो बीच में बच्चों ये लाइन देख रहे हो आप, ये वाली, ये क्या है बच्चों, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो ये क्या हो गया, रेक्टेंगल हो गया, बीच में रेक्टेंगल बना हुआ है। यानी हमने ऑक्टागन में क्या देखा फिगर में कि ऑक्टागन में दो ट्रेपेजियम है जो कि दोनों इक्वल हैं, क्योंकि फिगर इक्वल है तो उनका एरिया भी इक्वल होगा। और बीच में क्या बना हुआ है, रेक्टेंगल। पूरे की अगर हमें निकालना है एरिया तो पहले दोनों ट्रेपेजियम का एरिया निकाल लो, रेक्टेंगल का एरिया निकाल लो, लास्ट में दोनों को ऐड कर दो, टोटल का आ जाएगा। तो ध्यान से देखना हो। Octagon having 8 equal side each 5 centimetre. Octagon के पास बच्चों सभी इक्वल साइड हैं और सभी 5 मीटर की हैं, ठीक है, सभी किसकी हैं, 5 मीटर की। ये जो साइडें बनी हुई है ना, ये सभी किसकी हैं, ये 5 मीटर की हैं। अब देखो ध्यान से, सबसे इसको ना ट्रेपेजियम को नाम दिया हमने, ये फर्स्ट ट्रेपेजियम है और ये वाला है सेकंड ट्रेपेजियम। ये दोनों ही ना बच्चों इक्वल हैं। यहाँ पे थोड़ा फिगर बनाते हुए इक्वल हो नहीं पाया है ये, बट आप ध्यान दो अब। तो यहाँ पे लिखो एरिया ऑफ टू ट्रेपेजियम, दोनों ट्रेपेजियम का ना बच्चों एक ही बार में एरिया निकालूंगा। एरिया ऑफ टू ट्रेपेजियम, ध्यान से देखो, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम का फॉर्मूला क्या होता है, देखो वो होता है वन अपॉन टू ब्रैकेट में sum of parallel side multiply height, ये होता है। लेकिन हमारे पास ना बच्चों यहाँ दो ट्रेपेजियम है, दो से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। ये लो भाई दो से मल्टीप्लाई कर दी। अब सभी की वैल्यू पुट करूंगा, देखो two multiply one upon two, ध्यान से देखना, ए, ए हमारे पास देखना, ये हमारे पास कितना है 11, ठीक है, और ये, ये हमारे पास सम ऑफ पैरेलल साइड होता है, सम ऑफ पैरेलल साइड। ऊपर वाली साइड को देखना ट्रेपेजियम के लिए इसे देखो, ये कितनी है बच्चों, फाइव, क्योंकि ये वाली जो साइड है ना बच्चों ये भी फाइव मीटर है। ये ओक्टागन की साइड है, किसकी है, ओक्टागन की बच्चों जितनी भी साइड है सभी क्या है, फाइव मीटर, सभी फाइव मीटर हैं। सम ऑफ पैरेलल साइड, अगर पैरेलल की मैं बात करूंगा, नीचे वाली ये भी फाइव है, इसके लिए ये भी क्या है, इलेवन। इतना समझ में आ गया आपको। इसके लिए ये भी क्या हो जाएगा बच्चों, इलेवन हो जाएगा। ये फाइव, ये eleven, sum of parallel side, यहाँ से देखो ये फाइव, ये eleven, sum of parallel side. तो हमने क्या लिखा यहाँ पे, five plus eleven multiply height. Height कितनी है इसकी बच्चों, चार, ये भी चार है और ये भी क्या है, चार है, तो हाइट क्या हो गई, फोर। सोल्व करेंगे, टू से टू कैंसिल कर दो पहले तो। फाइव और इलेवन कितना हो गया बच्चों, सिक्सटीन इंटू फोर कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर मीटर स्क्वायर। ये जो एरिया आया, ये एरिया बच्चों हमारा किसका आया है, ये एरिया आया है हमारा ट्रेपेजियम का, टू ट्रेपेजियम का एरिया आ गया, दोनों ट्रेपेजियम का आया है ये। अब हम निकालेंगे एरिया ऑफ रेक्टेंगल। आप जानते हो प्यारे बच्चों क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ होता है। अब यहाँ देखो रेक्टेंगल में ना, देखो बीच में जिसको मैं डार्क कर रहा हूँ बच्चों, ये रेक्टेंगल बना हुआ है, अगर आप ध्यान से देख रहे हो तो ये देखो रेक्टेंगल की आमने सामने की साइड क्या होती है, सेम, ये इलेवन तो ये भी इलेवन, ये फाइव तो ये भी फाइव, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो यानी क्या हो जाएगा इलेवन इंटू क्या हो जाएगा फाइव, इलेवन फाइव या फिफ्टी फाइव मीटर स्क्वायर। दोनों ट्रेपेजियम का एरिया निकाला, कितना आया बच्चों, सिक्सटी फोर। रेक्टेंगल का एरिया निकाला, कितना आया, फिफ्टी फाइव। अब हम किसका निकाल रहे हैं, ओक्टागन का। तो यहाँ पे देखना, इस, इस तरफ मैं लिख रहा हूँ total area of octagon, total area of octagon, ध्यान से देखो तो एरिया ऑफ लिखना पड़ेगा आपको पूरा इस तरीके से अपनी फेयर कॉपी में, area of two trapezium plus area of two trapezium हो गया प्लस एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो शॉर्ट में लिख रहा हूँ मैं ए एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है। एरिया ऑफ टू ट्रेपेजियम कितना निकाला था हमने, सिक्सटी फोर मीटर स्क्वायर, और ट्रेपेजियम और एरिया ऑफ रेक्टेंगल कितना निकाला अभी अभी हमने, फिफ्टी फाइव मीटर स्क्वायर। दोनों को ऐड कर दो, वन वन नाइन आएगा बच्चों, one one nine metre square. I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। ऐसे ही वो कुछ भी क्वेश्चन में मतलब फिगर दे सकता है, बहुत ही सोच समझ के हमको यहाँ पे करना होता है, ठीक है। ओक्टागन दिया था, इसमें दो ट्रेपेजियम बने हुए थे, एक रेक्टेंगल बना हुआ था, दोनों का एरिया निकाला, रेक्टेंगल का निकाला, दोनों को प्लस करा, टोटल ओक्टागन का एरिया आ गया। I hope आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद क्वेश्चन नंबर हम टेन करेंगे, तो चैनल पर बने रहे। अगर आपको समझ में आ रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं, सब्सक्राइब कीजिए, नोट कीजिए।